फ्रेंड्स नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाओं के साथ एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार ak navlakar classes पर। तो दोस्तों आप जानते हैं कि समय बहुत ही कम दिन बचा हुआ है। बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे सिर्फ सर के मुहावरे और लोकोक्तियों पर भी वीडियो बनाइए। तो चलिए महत्वपूर्ण मुहावरे और लोकोक्तियों जो आपके विभिन्न competitive exams में पूछा गया है, इन क्वेश्चन पर जो है मैं वीडियो बनाया हूँ। और देखिए एक चीज़ और बता दूं मैं, कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो रिपीट कर दिए जाते हैं, तो बहुत ही मोस्टली है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, स्किप आपको बिल्कुल नहीं करना है। बहुत सारे लोग आ, बताते रहते हैं मुझे कि सर स्किप नहीं करते, बहुत अच्छी बात है। चैनल में नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और जो है बेल आइकन में ऑल प्रेस करके रखिएगा। दोस्तों एक चीज़ बता दूं, अगर इसका पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो महत्वपूर्ण सूचना है, टेलीग्राम में, टेलीग्राम का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दिया हूं। आप जब भी वीडियो देखते हैं तो टेलीग्राम का लिंक जरूर देखा करें, क्योंकि उसमें फर्स्ट में ही आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप जा करके ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए बिना देरी के शुरू करेंगे क्योंकि समय बहुत कम है। आ, अंगूठा दिखाना, अंगूठा दिखाना का अर्थ क्या होता है? तो समय पर धोखा देना, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे, इसे आप याद कर लेंगे, एकदम इंपॉर्टेंट है, एमपी टिक कर लीजिए, अंगूठा दिखाना आ सकता है। नेक्स्ट जो है अपनी खिचड़ी अलग पकाना, इसका अर्थ होता है अलग रहना या फिर स्वार्थी होना। तो देख लेंगे आप एग्जाम में कौन सा आपका ऑप्शन आता है दोनों में से। नेक्स्ट है ईंट से ईंट बजाना, इसका, इस मुहावरे का अर्थ होता है युद्ध, क्या है? युद्धात्मक विनाश लाना, क्या? युद्धात्मक विनाश लाना। नेक्स्ट है उल्टी गंगा बहाना। तो कुछ चीज आप यहीं से समझ लेंगे, सेंटेंस से ही समझ में आ जाता है। उल्टी गंगा बहाना मतलब प्रतिकूल कार्य करना, उल्टा कार्य करना कह रहे हैं तो प्रतिकूल कार्य करना। नेक्स्ट है आस्तीन का सांप, मतलब होता है कपटी मित्र। तो देखिए मुहावरा में तो उतना ज़्यादा कठिनाई नहीं होनी चाहिए आपको, क्योंकि वो सेंटेंस ही प्रकट कर देता है, लेकिन वहाँ ऑप्शन आपके जो दिखेंगे उसे आप जो है देख करके लेना है। आठ आठ आंसू रोना मतलब होता है बुरी तरह पछताना। नेक्स्ट है ईद का चांद होना मतलब बहुत दिनों पर दिखना। नेक्स्ट है उड़ती चिड़िया पहचानना, तो उड़ती चिड़िया पहचानने का अर्थ क्या होगा? मन की बात ताड़ना या मन की बात जानना। चलिए नेक्स्ट है गुदड़ी का लाल, तो गुदड़ी का लाल मतलब होता है गरीब के घर गुणवान का जन्म, गरीब के घर गुणवान का जन्म या गुणवान का उत्पन्न, ऐसा भी लिखा रहता है। तो आप लोग देख लेंगे आपके एग्जाम में कौन सा ऑप्शन दिया रहता है। देखिए यहाँ क्या है, एक लाइन में बता रहा हूँ आपको, सरल लग रहा है, लेकिन वहाँ पर ऐसे ऐसे कुछ कंफ्यूज कर देता है दो चीज़, दो ऑप्शन कि हम इसे लें या इसे लें। तो आपको यहाँ से याद रखना है, यहाँ आपको याद रहेगा तो वहाँ बिल्कुल भी बिल्कुल ही सरल होगा आपको बनाने में। कलम तोड़ना का अर्थ क्या होता है? बढ़िया लिखना, कल, कलम तोड़ना मतलब बढ़िया लिखना। नेक्स्ट है कागजी घोड़े दौड़ाना, क्या? कागजी घोड़े दौड़ाना, तो देखिए कागजी घोड़े दौड़ाना का केवल लिखा पढ़ी करना। नेक्स्ट है खेत रहना। खेत रहना मतलब वीर गति पाना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पूछा गया है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं कलेजा ठंडा होना, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। संतोष रहना या संतोष होना। नेक्स्ट है खटाई में पड़ना मतलब झमेले में पड़ना। नेक्स्ट है गुलर का फूल होना तो लापता होना। नेक्स्ट चलते हैं, सारे के सारे अभ्यास जरूर करेंगे आप लोग क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण है ये। घर का ना घाट का, तो देखिए घर का ना घाट का मतलब क्या है, कहीं ना कहीं। नेक्स्ट है पौ बारह होना, तो पौ बारह होना मतलब खूब लाभ होना। नेक्स्ट है छठी का दूध याद आना मतलब बहुत परेशान होना। नेक्स्ट देखते हैं आंखों पर चर्बी छाना मतलब अधिक घमंड होना। नेक्स्ट मुहावरे को चलते हैं, ऊंची दुकान फीका पकवान मतलब दिखावा मात्र या आडंबर ही आडंबर। तो देखिए मुहावरे लोकोक्ति दोनों है इसमें, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट है खुशामदी टट्टू होना, तो देखिए खुशामदी टट्टू होना मतलब चापलूस होना। नेक्स्ट है ढाक के तीन पात, तो ढाक के तीन पात मतलब सदा एक सा रहना, याद रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट है आधा तीतर आधा बटेर मतलब बेमेल होना, स्पष्ट है वाक्य से ही। नेक्स्ट देखते हैं अंधों के बीच काना राजा, मतलब अंधों के बीच काना राजा जनरली हम लोग सामान्य रूप से उपयोग करते हैं, तो ये तो सिंपल है, आप सभी जानते हैं। मूर्खों के बीच कम बुद्धि वाला व्यक्ति भी क्या होता है, योग्य होना, कम कम बुद्धि का भी क्या होना, व्यक्ति नहीं मतलब कम बुद्धि का योग्य होना। नेक्स्ट है आंख के अंधे गांठ के पूरे मतलब मूर्ख धनवान। तो दोस्तों ये कैसे लग रहा है यह मुहावरा जो आपके लिए आपकी हेल्पफुल है, आपको अच्छा लगता है तो लाइक करके हमें प्रमोट जरूर कीजिए और जो है अधिक से अधिक लोगों को शेयर कर दीजिए ताकि उन तक भी यह वीडियो पहुंच जाए। अगर आपको और चाहिए तो आप कमेंट करके बताइएगा, अगर पार्ट टू चाहिए इसमें तो मैं और बना दूंगा आपको आपके आपके लिए मुहावरे का। चलिए नेक्स्ट है चार दिन की चांदनी, मतलब ये सब क्या है, क्षण भंगुर। नेक्स्ट है आंख का तारा होना, आप सभी जानते हैं, शुरू से पढ़ते आ रहे हैं आप सब लोग, अत्यधिक प्रिय होना। नेक्स्ट है छक्के छुड़ाना मतलब हिम्मत पस्त कर देना, छक्के छुड़ाना हिम्मत पस्त कर देना। नेक्स्ट मिट्टी का माधो मतलब मूर्ख या बुद्धू। नेक्स्ट है घाट घाट का पानी पीना, कहते हैं ना व्यक्ति घाट घाट का पानी पिया है मतलब उसको बहुत अधिक अनुभव प्राप्त है, तो बहुत अनुभव प्राप्त करना। तो चलिए नेक्स्ट की ओर चलते हैं। धूप में बाल सफ़ेद करना, इसका क्या होगा, तो धूप में बाल सफ़ेद करना मतलब अनुभवी होना। नेक्स्ट है आंख चुराना मतलब छुप जाना या फिर सामने ना आना। नेक्स्ट है लकीर का फकीर होना, पुराने रीति रिवाज का अनुसरण करना। नेक्स्ट है अंधे की लकड़ी होना, तो अंधे की लकड़ी मतलब एकमात्र सहारा। नेक्स्ट है लाल पीला होना मतलब होता है क्रोध करना।
नेक्स्ट की ओर चलते हैं। चिराग तले अंधेरा, कहते हैं ना चिराग तले अंधेरा, तो अपनी बुराई नहीं दिखती। नेक्स्ट है मुंह में राम बगल में छुरी, तो दिखावटी सज्जनता या फिर कपटपूर्ण व्यवहार करना। नेक्स्ट है आम के आम गुठलियों के दाम, मतलब अधिक लाभ या फिर होता है दोहरा लाभ। नेक्स्ट है चमड़ी जाए पर दमड़ी ना जाए, मतलब बहुत कंजूस होना। नेक्स्ट है कहते हैं अटका बनिया दे उधार, मतलब दबाव पड़ने पर सब कुछ करना पड़ता है। नेक्स्ट की ओर चलते हैं। अब देखते हैं, चलिए यह जो है आपका क्या है, लोकोक्तियां हैं। नाच न जाने आंगन टेढ़ा, मतलब काम न जानना और बहाने बनाना। चलिए नेक्स्ट की ओर चलते हैं। एक तो करेला कड़वा दूसरे में नीम चढ़ा, बहुत अच्छा भी लगता है लोकोक्तियां पढ़ने से, दुर्गुणी और दुर्गुणी का संयोग। चलिए नेक्स्ट की ओर चलते हैं। जिसकी लाठी उसकी भैंस, मतलब शक्तिशाली व्यक्ति की ही विजय होती है। नेक्स्ट है चिकना घड़ा, मतलब निर्लज व्यक्ति या जिस व्यक्ति पर किसी बात का कोई असर नहीं पड़ता। नेक्स्ट की ओर चलते हैं। छछुंदर के सिर पर चमेली का तेल, मतलब अयोग्य अपात्र को, अयोग्य अपात्र को क्या है, अच्छी वस्तु की प्राप्ति। अयोग्य अपात्र को क्या होता है, अच्छी वस्तु की प्राप्ति। तो देखिए जैसे महिला पर्यवेक्षक में आप सभी भरे हैं, आपको एक सूचना है, सुन लीजिए। अगर आप फूड इंस्पेक्टर नहीं भरे हैं तो फूड इंस्पेक्टर का फॉर्म फिलअप कर दीजिए, क्योंकि उसका भी नोट सब कंटिन्यू जारी होगा और C G P S C prelims का भी जारी होगा। जैसे जैसे आपका एग्जाम आता जाएगा वैसे वैसे आपका तैयारी, इसमें तैयारी के लिए वीडियो डलता चलेगा। Thank you.